प्राचीन भारत में एक गुरुकुल हुआ करता था। वहाँ बहुत से शिष्य शिक्षा ग्रहण करते थे। एक बार गुरुकुल का एक शिष्य अपने शिक्षक के पास बहुत ही गुस्से में पहुँचा और कहने लगा, गुरुजी, गुरुकुल के सभी शिष्य मेरा मजाक उड़ाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे पिता तो शराबी हैं, वह तुम्हारी माँ, भाई, बहनों को मारते और पीटते रहते हैं, तुम्हारे घर में तो खाने का अनाज तक नहीं है। इस पर गुरुजी ने उससे कहा कि वह बातें उन लोगों को कैसे पता चली? तो शिष्य ने कहा कि गुरुजी, उनकी सहानुभूति पाने के लिए मैंने ही उनको यह बातें बताई थी। उस पर गुरुजी ने कहा कि गलती तुम्हारी है, लेकिन जो हो गया उसे तो बदला नहीं जा सकता। लेकिन आज मैं तुमको 5 ऐसी बातें बताऊंगा जो हमें कभी भी किसी से नहीं कहनी चाहिए। गुरुजी ने पहली बात बताते हुए कहा, अपने लक्ष्य को किसी से नहीं बताना चाहिए। हम कभी-कभी दूसरों की नज़रों में बड़े बनने के लिए और अपने आप को ज़्यादा प्रतिभाशाली और दूरदर्शी साबित करने के लिए अपने लक्ष्य को लोगों के सामने दिखाते हैं, जिससे उसका हमारे मस्तिष्क पर और हमारे मन पर बहुत बुरा असर पड़ता है। हम दूसरों की नज़रों में बड़े और प्रतिभाशाली तो बन जाते हैं, लेकिन हमारे मन में हमारे लक्ष्य के प्रति पहले जैसा दृढ़ संकल्प नहीं रहता। दूसरी बात गुरुजी ने उसे बताई कि अपनी परेशानियां और अपने परिवार की कठिनाइयों के बारे में हमें किसी को कभी कुछ नहीं बताना चाहिए, क्योंकि दुनिया में 70% लोगों को हमारे जीवन की परेशानियों से कोई मतलब नहीं होता और 20% लोग उन परेशानियों को सुनकर हमें कमज़ोर समझते हैं और हमारा फ़ायदा उठाना चाहते हैं। सिर्फ 10% लोग ही हमारी परेशानियों को सुनकर हमें उनसे बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। इसलिए सभी के सामने अपने दुखों का रोना नहीं रोना चाहिए। गुरुजी ने अपने शिष्य को तीसरी बात बताई कि हमें दूसरों के सामने बड़ी-बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जब हम दूसरों के सामने बड़ी-बड़ी बातें करते हैं या अपने पास की महंगी चीज़ों और वस्तुओं को उन लोगों को दिखाते हैं या उनके बारे में उन्हें बताते हैं, तो उससे सामने वाले व्यक्ति के आत्मसम्मान को ठेस पहुंच सकती है और हो सकता है कि उस ठेस पहुंचने की वजह से वह आपसे नफ़रत करने लगे। चौथी बात को बताते हुए गुरुजी ने कहा कि हमें अपनी जीवन की आमदनी के बारे में किसी से कुछ नहीं बताना चाहिए, क्योंकि इससे कोई भी व्यक्ति हमारे आर्थिक स्थिति का बहुत ही आसानी से अंदाज़ा लगा सकता है और वह हमारा फ़ायदा उठा सकता है। आखिरी बात जो गुरु ने शिष्य को बताई वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। वह यह है कि अपने जीवन के सीक्रेट्स को किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए या आपके जीवन के अतीत में हुई गलतियां और अपनी सफलता का राज किसी को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि आप जब यह सब चीज़ें सभी के साथ कहने लगते हैं तो आपकी योग्यता धीरे-धीरे कम होती चली जाती है। सारी बातें सुनकर शिष्य समझ गया कि उसने खुद ही अपने लिए समस्या खड़ी की है। उसने गुरुजी को धन्यवाद किया और प्रणाम करके चला गया।